कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC e pathshala classes को और करें अपने CGPSC and Vyapam का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय सात कृषि एवं संबद्ध सेवाओं पर। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे क्वेश्चन एग्जाम में देखने के लिए मिलते हैं। हमारा छत्तीसगढ़ जो कि एक कृषि प्रधान राज्य है, इसमें कृषि अर्थव्यवस्था से संबंधित आंकड़े आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे। सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन आता है, एक क्वेश्चन पूछ देगा, उसके नीचे चार ऑप्शन देगा, एक आंसर सेलेक्ट करना होता है, ठीक। तो इसमें जो है सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे, ध्यान समझते हुए चलिएगा। अध्याय सात कृषि एवं संबद्ध सेवा। सबसे पहले हम देखेंगे कृषि को। देखिए ये जो आपका कृषि क्षेत्र है ये बटा रहता है आपके फसल क्षेत्र में, मछली पालन में, पशुपालन में, आपका वन उद्योग, लट्ठे बनाना, ये सभी के सभी कृषि क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, इस कृषि क्षेत्र में जो आपका फसल क्षेत्र है, ठीक है, स्पेशली फसल क्षेत्र, फसल क्षेत्र का सकल राज्य घरेलू उत्पाद यानी कि जीएसडीपी में जो भागीदारी है वित्तीय वर्ष 2021-22 अग्रिम अनुमान स्थिर कीमत पर अनुमानित है। इस फसल क्षेत्र की भागीदारी 2586,429 लाख यानी कि पच्चीस लाख छियासी हजार चार सौ उनतीस लाख रुपए ये अनुमानित है इसकी भागीदारी, फसल क्षेत्र की भागीदारी, जो कि हमारे छत्तीसगढ़ के कुल जीएसडीपी का, छत्तीसगढ़ के कुल जीएसडीपी का 10.09% हिस्सा कवर करता है। अगर हम इसमें वृद्धि की बात करें तो पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में, यानी कि 2021-22 से पहले के वर्ष की तुलना में, पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में इसमें 3.95% की वृद्धि दर्ज की गई। इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, इससे एग्जाम में प्रश्न बन सकता है। प्रश्न क्या पूछा जाएगा कि फसल क्षेत्र का सकल राज्य घरेलू उत्पाद 21-22 में अग्रिम अनुमान स्थिर कीमत पर इसकी भागीदारी कितनी है। तो ध्यान दीजिए पच्चीस लाख छियासी हजार चार सौ उनतीस लाख रुपए इसकी भागीदारी है। अगर परसेंटेज में अगर हम इसके हिस्से की बात करें, स्पेशली परसेंटेज से क्वेश्चन पूछता है, परसेंटेज की अगर हम बात करें तो यह है 10.09% यानी कि 10.09%। अगर वृद्धि की बात करें तो वृद्धि है आपका 3.95%, ठीक है, 3.95%। देखिए आर्थिक सर्वेक्षण के आंकड़े के हिसाब से अगर हम बात करें तो हमारे प्रदेश में जो है कुल कृषक परिवारों की संख्या, कुल कृषक परिवार, किसानों की बात नहीं हो रही, किसान परिवार की बात हो रही है, कृषक परिवारों की संख्या है आपका 40.10 लाख, ठीक है, चालीस दशमलव एक शून्य लाख हमारे प्रदेश में किसान परिवारों की संख्या है, जिसमें से ये इस टोटल जो किसान परिवार है उसमें से 82% आपके लघु एवं सीमांत कृषक श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। बयासी परसेंट जो है ये लघु एवं सीमांत कृषक के अंतर्गत आते हैं। ध्यान दीजिएगा, हमारे देश में जो है किसानों को कुल पांच श्रेणियों में बांटा गया है। एक है आपका सीमांत कृषक, ठीक है, सीमांत, दूसरा है आपका लघु कृषक, तीसरा है आपका अर्ध मध्यम कृषक, चौथा है आपका मध्यम कृषक और पांचवा है आपका वृहद या दीर्घ कृषक। ये जो कृषक है इन्हें इनके कृषि क्षेत्र के आधार पर, इनके कृषि जोत के आधार पर इन्हें बांटा गया है। सीमांत कृषक जिसका जो कृषि जोत का आकार है वो एक हेक्टेयर से कम होता है, एक हेक्टेयर से कम। लघु जो कृषक होते हैं उनके कृषि जोत का आकार एक से दो हेक्टेयर के आसपास होता है, जबकि आपके अर्ध मध्यम कृषक है उनके कृषि जोत का आकार दो से चार हेक्टेयर के आसपास होता है और आपके मध्यम कृषक के जोत का आकार चार से दस हेक्टेयर के आसपास होता है, जबकि वृहद कृषक के कृषक कृषि जोत का आकार दस हेक्टेयर से अधिक होता है। यानी कि किसी किसान के पास दस हेक्टेयर से अधिक की कृषि भूमि है तो वो वृहद कृषक होगा, और ऐसे कृषक जिसके पास एक हेक्टेयर से कम कृषि भूमि है तो वो सीमांत कृषक कहलाता है। लघु कृषक जिसके पास एक से दो हेक्टेयर की भूमि है। तो हमारे प्रदेश में लगभग बयासी प्रतिशत जो आपके किसान है ये लघु एवं सीमांत कृषक श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, हमारे प्रदेश में लगभग चालीस दशमलव एक शून्य लाख परिवार आपके कृषक परिवार है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट है आपका जैविक खेती योजना। अभी जैविक खेती योजना क्या है? जैविक खेती यानी कि रासायनिक उर्वरक या रासायनिक कृषि के स्थान पर जैविक कृषि करना। रासायनिक कृषि के स्थान पर जैविक कृषि का मतलब, जैसे कि आप सभी को पता होगा आज के डेट में जो है कई प्रकार के रासायनिक उर्वरक आ चुके हैं, रासायनिक खाद आ चुके हैं जो फसलों को एकदम अति शीघ्रता से उसे बढ़ाते हैं। ठीक है, कीटनाशक दवाइयां आ चुकी है जो कि मानव स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। हमारे प्रदेश में जो है जैविक खेती योजना प्रारंभ की गई है जिसमें परंपरागत तरीके से कृषि किया जाता है। परंपरागत तरीके से मतलब गोबर के खाद बनाना, ठीक है, गोबर से जो है आपके खाद बनाए जाते हैं। यहां पे कीटनाशकों का उपयोग नहीं किया जाता, यहां पे जैविक उर्वरकों का उपयोग किया जाता है। ठीक है, कीटनाशकों का उपयोग ना करना, ये स, ये जो पद्धति है ये कहलाती है आपकी जैविक पद्धति। पहले की जो परंपरागत पद्धतियां हुआ, हुआ करती थी वो आपके जैविक खेती योजना के अंतर्गत आती है। हमारे प्रदेश में जो है पांच जिले, पांच जिले जिन्हें पूर्ण जैविक जिला घोषित किया गया है। कौन कौन सा है आपका? सुकमा, बीजापुर, दंतेवाड़ा, नारायणपुर और गरियाबंद। ठीक है, हमारे प्रदेश के ये पांच जिले हैं जो कि पूर्ण रूप से आपके जैविक जिले हैं। इन जिले में आपके कृषि जो है ये जैविक पद्धति पे की जाती है। जैविक पद्धति पे यानी कि यहां पर रासायनिक उर्वरकों का उपयोग नहीं होता, रासायनिक खाद का उपयोग नहीं होता, यहां पर जो है किसी प्रकार के कीटनाशकों का प्रयोग नहीं होता। ये दस्तावेजों के आधार पर है। ठीक है, होता होगा हंड्रेड परसेंट कोई जिला आपका जैविक जिला तो नहीं हो सकता, लेकिन हां दस्तावेजों के आधार पर ये जो पांच जिले हैं इसे पूर्ण रूप से जैविक जिला घोषित किया गया है। जबकि पूर्ण रूप से जैविक विकासखंड हमारे प्रदेश में जो है टोटल 22 जिलों के एक एक विकासखंड को, प्रदेश के 22 जिलों के एक एक विकासखंड को जो है आपका जैविक विकासखंड घोषित किया गया है। ठीक, यह है आपका जैविक खेती योजना। ध्यान दीजिएगा, ये एक नया आंकड़ा ऐड हुआ है इस साल। जैविक खेती क्षेत्र जो कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में हमारे प्रदेश में लगभग सड़सठ हजार पांच सौ एकड़ क्षेत्र आपके जैविक खेती क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ठीक है, आपका सड़सठ हजार पांच सौ एकड़ इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बन सकता है। प्रश्न पूछा जाएगा कि आपका वर्ष 2021-22 में हमारे प्रदेश का कितना क्षेत्र जैविक खेती क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो सड़सठ हजार पांच सौ एकड़ क्षेत्र, जिसमें से जैविक खेती मिशन के अंतर्गत पंद्रह हजार एकड़ क्षेत्र आता है, जबकि परंपरागत कृषि विकास योजना के अंतर्गत बावन हजार पांच सौ एकड़ आता है। ठीक है, जैविक खेती मिशन यानी कि सरकार जो है अपनी तरीके से जैविक खेती को जो बढ़ावा दे रही है उसके अंतर्गत पंद्रह सौ, पंद्रह हजार एकड़ आ रहा है। और परंपरागत कृषि यानी कि हमारे प्रदेश में बहुत से ऐसे किसान हैं जो आज भी रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग नहीं करते हैं, रासायनिक खाद का प्रयोग नहीं करते, कीटनाशक दवाइयों का प्रयोग नहीं करते, वो पहले के समय पहले की पद्धति से आज भी कृषि करते आ रहे हैं। तो उन, उनके, उनके जो है क्षेत्र में लगभग बावन हजार पांच सौ एकड़ क्षेत्र आता है। ठीक, तो ध्यान दीजिएगा हमारे प्रदेश में कितना क्षेत्र, सड़सठ हजार, सड़सठ हजार पांच सौ एकड़ क्षेत्र जैविक जैविक खेती क्षेत्र के अंतर्गत आता है, जिसमें से जैविक खेती मिशन के अंतर्गत यानी कि सरकार जो मिशन चला रही है उसके अंतर्गत पंद्रह हजार एकड़ आ रहा है और परंपरागत कृषि विकास योजना के अंतर्गत बावन हजार पांच सौ एकड़ क्षेत्र आ रहा है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, ये है आपके जैविक फसल और उत्पाद। कुछ जैविक ब्रांड है, ठीक है, कुछ ऐसे कृषि उपज या कुछ ऐसे आपके ब्रांड है जो जैविक खेती करके उत्पाद बना रहे हैं। इसका नाम, इसका लिस्ट आप पढ़ सकते हैं। इससे अगर फूटी किस्मत रही तो क्वेश्चन आ सकता है। बाकी यहां ध्यान देंगे, हमारे प्रदेश में कुछ जैविक फसलें, इसमें प्रश्न पूछा जाएगा कि आपके प्रदेश में कौन सा आपका सुगंधित धान की किस्म है। सुगंधित धान की किस्म तो ध्यान दीजिएगा, एक है बासमती, दूसरा बादशाह भोग, तीसरा है दुबराज, चौथा पूसा सुगंध, पांचवा जवा फूल, छठवां मोतीचूर, सातवां जीरा फूल, आठवां तुलसी मंजरी, नौवां काली कमोद, दसवां लोकटी माछी, ग्यारह काली गिलास, बारह तिल कस्तूरी। ये जो है मुख्य रूप से हमारे प्रदेश में सुगंधित धान की किस्में हैं। इसके अलावा मक्का व अन्य कोदो कुटकी रागी, इसका भी जो है जैविक खेती करके उत्पादन किया जाता है। लेकिन प्रश्न पूछा जाएगा कि हमारे प्रदेश में सुगंधित धान की किस्में कौन कौन सी है, तो ये सबके नाम थोड़ा सा एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। क्या होगा, प्रश्न पूछा जाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक सुगंधित धान की किस्म नहीं है। ठीक, तो इसके अलावा कोई भी एक्स्ट्रा नाम रहेगा तो ये वो नहीं होगी। तो ये नाम को बस एक बार रीड कर लीजिएगा, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी पढ़ते हुए चलिए। आजकल क्वेश्चन पूछने का पैटर्न थोड़ा बदल चुका है। देखिए, राष्ट्रीय कृषि कर्मण पुरस्कार क्या होता है कि जो कृषि उत्पाद है, कृषि उत्पाद में आपका देखिए ये जो कृषि कर्मण पुरस्कार है, ये कृषि उपज जो आपके अलग है, जैसे कृषि उपज क्या क्या होते हैं, एक खाद्यान्न फसल होती है, अनाज फसल होती है, दलहन फसल होती है, तिलहन फसल होती है, उसके उत्पादन उन्नत पद्धति से, उन्नत उन्नत कृषि के माध्यम से उसके उत्पादन के लिए आपके राष्ट्रीय कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया जाता है। देखिए हमारे प्रदेश को जो है अब तक टोटल पांच बार टोटल पांच बार राष्ट्रीय कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया गया है। अभी लेटेस्ट जो राष्ट्रीय कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया गया है वो है आपके वर्ष 2020-21 में। देखिए कृषि कर्मण पुरस्कार 2020-21 में प्रदान किया गया, लेकिन ये जो आपका पुरस्कार प्रदान किया गया है ये वर्ष 2016-17 में हमारे छत्तीसगढ़ में कुल खाद्यान्न उत्पादन श्रेणी दो के अंतर्गत सर्वाधिक खाद्यान्न उत्पादन के लिए, ठीक है, कुल खाद्यान्न उत्पादन में श्रेणी दो के अंतर्गत मैक्सिमम खाद्यान्न उत्पादन, सर्वाधिक खाद्यान्न उत्पादन के लिए छत्तीसगढ़ को प्रथम पुरस्कार दिया गया। इसके अंतर्गत छत्तीसगढ़ को पांच करोड़ रुपए की राशि प्रदान की गई। ठीक, देखिए हमारे प्रदेश को अब तक कुल पांच बार कुल पांच बार कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया गया है। देखिए धान के उत्पादन हेतु, दलहन के उत्पादन हेतु और खाद्यान्न के उत्पादन हेतु। धान के उत्पादन के लिए वर्ष 2010-11, 12-13, 13-14, ठीक है, तीन बार धान के लिए मिला है। दलहन के लिए एक बार 2014-15 और खाद्यान्न उत्पादन के लिए एक बार 2017 2016-17। देखिए पुरस्कार मिला है आपका कब, 2020-21 में। पुरस्कार कब मिला है, 2020-21 में। लेकिन ध्यान देंगे ये जो आपका पुरस्कार है ये कब के लिए है, वर्ष 2016-17 का। वर्ष 2016-17 का पुरस्कार कब मिला है, 2020-21 में। ठीक, और कितने बार पुरस्कार मिला है पूछा जाए तो पांच बार। सर्वाधिक कृषि कृषि कर्मण पुरस्कार किस क्षेत्र में मिला है पूछा जाए तो धान के उत्पादन हेतु सर्वाधिक कृषि कर्मण पुरस्कार प्राप्त हुआ है हमारे छत्तीसगढ़ को। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला। हमारे प्रदेश के 11 मंडियों में मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला स्थापित है। मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला का मतलब जहां पर मिट्टियों का प्रशिक्षण किया जाता है, मिट्टी कितनी उर्वरा है, मिट्टी कितनी उपजाऊ है, इसका प्रशिक्षण करना। ठीक, यह है आपका मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला। हमारे प्रदेश में कुल 11 मंडियों में मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला स्थापित है। कौन कौन सा? बेमेतरा, बालोद, राजनांदगांव, रायगढ़, रायपुर, बलौदाबाजार, महासमुंद, दुर्ग, बिलासपुर, सक्ती जो कि वर्तमान में जांजगीर चांपा में है, रामानुजगंज, बलरा जो कि बलरामपुर में है। यहां पर आपके 11 इन 11 मंडियों में मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला स्थापित है, जबकि 111 मिट्टी प्रशिक्षण, मिनी मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला भी मौजूद है। ठीक है, जो ध्यान दीजिएगा, 11 मंडियों में मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला स्थापित है, जबकि हमारे प्रदेश में 111 मिनी मिट्टी प्रशिक्षण प्रयोगशाला भी मौजूद है। नेक्स्ट है आपका आदर्श मंडी। आदर्श मंडी का कॉन्सेप्ट क्या है? देखिए, आदर्श मंडी यानी कि एक कृषि उपज मंडी को आदर्श बनाना, आइडियल बनाना। आइडियल बनाना का मतलब कोई मंडी, कोई मंडी आदर्श या आइडियल मंडी कैसे बनेगी?
अगर वहां पे जो है कृषि उपज को बेचने के लिए चबूतरा बनाया जाए, उसको ऊपर साइड से ढका जाए, वहां पर पेयजल आपूर्ति किया जाए, वहां पे डस्टबिन रखा जाए, वहां पर जो है आपका सुलभ शौचालय स्थापित किया जाए, वहां पर एंट्रेंस के लिए गेट हो, बाहर जाने के लिए दरवाजे बने हो, यह कहलाता है आपका आदर्श मंडी। हमारे प्रदेश में कुल पांच मंडियों को जो है आदर्श मंडी के रूप में स्थापित किया गया है। कौन कौन से है? धमतरी, कवर्धा, कुरुद, मुंगेली, राजनांदगांव। ये पांच मंडी जो है इन्हें आदर्श मंडी के रूप में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है आपका किसान शॉपिंग मॉल। किसान शॉपिंग मॉल का मतलब क्या होता है? कृषि संबंधित जो आपकी विभिन्न विभिन्न चीजों की दुकान, जैसे कि खाद की दुकान, बीज की दुकान, कीटनाशक दवा की दुकान, कृषि उपकरण की दुकान एवं किसानों के उपयोग उपयोग में आने वाले अन्य सभी वस्तुओं की दुकान एक ही छत के नीचे उपलब्ध कराना, यह कहलाता है आपका किसान शॉपिंग मॉल। जैसे कि नॉर्मल जो आपके एक शॉपिंग मॉल होते हैं, उस शॉपिंग मॉल में जैसे कि जनरली आप कहीं पर भी मॉल वॉल पे गए होंगे, वहां क्या होता है, हर तरह की दुकानें होती है, कपड़े की दुकानें होती है, खाने पीने की दुकानें होती है, मूवी देखने के लिए होते हैं, यानी कि एक व्यक्ति की जरूरत के सारे सारे चीजें वहां पे अवेलेबल होते हैं। वैसे ही किसानों की जरूरत के सारे चीजें एक ही छत के नीचे उपलब्ध कराना, यह है किसी यह है आपके किसान शॉपिंग मॉल का कॉन्सेप्ट। हमारे प्रदेश का जो पहला किसान शॉपिंग मॉल है यह स्थापित किया गया है आपके राजनांदगांव जिले में, जो कि संचालित है वर्ष 2010 से। ठीक है, राजनांदगांव जिले में स्थापित किया गया है, जो कि वर्ष 2010 से संचालित है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका किसान उपभोक्ता उपमंडी प्रांगण, जिसे जिसे अन्य नाम से जाना जाता है किसान उपभोक्ता बाजार। इसका उद्देश्य क्या है? कृषक अपने कृषि उपज को सीधे उपभोक्ताओं को विक्रय कर सके। यानी कि देखिए क्या होता है, जनरली एक जो बिचौलिए होते हैं, बिचौलिए किसानों से कम कीमत पर कृषि उपज खरीद करके बड़े बड़े व्यापारियों को ज्यादा कीमत पर बेच करके मुनाफा कमाते हैं। इसलिए लाया गया है आपका कॉन्सेप्ट किसान उपभोक्ता बाजार। इसमें क्या होगा, किसान डायरेक्ट कृषि उपज मंडी में जाकर के, यानी कि किसान उपभोक्ता बाजार में जाकर के उपभोक्ताओं को सीधे अपने कृषि उपज को बेच सकेंगे। इससे फायदा क्या होगा, किसान को ज्यादा मुनाफा होगा और उपभोक्ता को थोड़े कम कीमत पर कृषि उपज प्राप्त हो जाएंगे। तो हमारे प्रदेश में जो है टोटल टोटल नौ कृषि उपभोक्ता बाजार या किसान उपभोक्ता उपमंडी प्रांगण अधिसूचित है, यानी कि बनाए जा रहे हैं, जिसमें क्रय विक्रय प्रारंभ हो चुका है आपके इन तीन में। कौन कौन सा? धमतरी, राजनांदगांव, बेमेतरा। ठीक है, इधर डेट यानी कि महीना और वर्ष भी दिया हुआ है, याद कर सकते हो तो बहुत बढ़िया, नहीं याद कर सकते तो कम से कम नाम याद रख लीजिए। कहां पर क्रय विक्रय प्रारंभ हो चुका है यानी कि खरीदी बिक्री, धमतरी, राजनांदगांव, बेमेतरा। रा, आपका रायपुर में दो, एक नया और एक पुराना मंडी, जहां पर अभी लोकार्पण बस हुआ है, कार्यवाही प्रक्रियाधीन है। कहां पर? बिलासपुर, बरमकेला और चिखली, ये मौजूद है रायगढ़ में, और कार्यवाही प्रगतिरत है, ये कहां पर है? आपके बैकुंठपुर में। ठीक है, प्रक्रियाधीन प्रगतिरत लगभग एक है, यानी कि प्रस्तावित है, समझ लीजिए ये दोनों के दोनों। कौन कौन सा? बिलासपुर, बरमकेला, चिखली, बैकुंठपुर, यहां पर प्रस्तावित है। लोकार्पण हो चुका है रायपुर के नया और पुराना मंडी में। ठीक है, नया और पुराना मंडी यहां पर, और खरीदी बिक्री प्रारंभ हो चुका है आपके धमतरी, राजनांदगांव और बेमेतरा में। टोटल कितने अधिसूचित है पूछा जाए तो टोटल आपके नौ अधिसूचित है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है राष्ट्रीय कृषि बाजार, जिसे ई नाम के नाम से भी जाना जाता है, शॉर्ट में कहा जाता है इसे ई नाम। ये कुछ नहीं, ये हमारे प्रदेश में जो चलाया जा रहा है किसान उपभोक्ता बाजार है, इसी का अखिल भारतीय स्तर पर केंद्र सरकार के द्वारा चलाई जा रही है आपके राष्ट्रीय कृषि बाजार। जैसे कि हमारे प्रदेश में चलाया जा रहा है आपका किसान उपभोक्ता उपमंडी प्रांगण या किसान उपभोक्ता बाजार, वैसे ही यहां पर चलाया जा रहा है आपका राष्ट्रीय कृषि बाजार केंद्र सरकार के द्वारा। यह क्या है? राष्ट्रीय कृषि बाजार, जिसे ई नाम के जिसे, जिसे शॉर्ट में कहा जाता है ई नाम, ठीक है, ए से मतलब है एग्रीकल्चर। देखिए ये एक, एक जो है राष्ट्रीय स्तर का इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल आधारित एक बाजार है, जिसमें भारत सरकार के कृषि मंत्रालय ने जिसे जो है भारत सरकार के कृषि मंत्रालय ने विकसित किया है। इसका उद्देश्य विभिन्न राज्यों में स्थित कृषि उपज मंडी को इंटरनेट के माध्यम से जोड़ करके एकीकृत राष्ट्रीय कृषि उप, कृषि उपज बाजार बनाना। देखिए इसका उद्देश्य क्या है, कृषि उपजों की खरीदी बिक्री में कृषक और व्यापारियों के मध्य बिचौलिए के हस्तक्षेप को कम करना, जो मैंने पिछले पीछे बताया। ठीक, इसमें जो लक्ष्य है देश के पांच सौ पचासी कृषि उपज मंडी को राष्ट्रीय कृषि बाजार से जोड़ना। देखिए ध्यान समझिएगा, इसमें बोल क्या रहा है, ये क्या है, इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल आधारित एक राष्ट्रीय स्तर का बाजार है। इसमें क्या हो रहा है, पूरे देश भर के पांच सौ पचासी कृषि उपज मंडियों को आपस में जोड़ा जा रहा है। जैसे कि मान लीजिए कोई एक कृषि उपज है, जैसे कि चावल, चावल का हमारे छत्तीसगढ़ में रेट थोड़ा सा कम होगा एज कंपेयर टू महाराष्ट्र या फिर आपके गुजरात में। अब जैसे समझ लीजिए चावल का हमारे छत्तीसगढ़ में क्या कीमत है, ये गुजरात के व्यापारियों को कैसे पता चलेगा? इसके लिए बनाया गया है आपका राष्ट्रीय कृषि बाजार। इसमें क्या होगा कि छत्तीसगढ़ के चावल की कीमत अपलोड की जाएगी इस ई नाम पोर्टल में, जिसे गुजरात में बैठा व्यापारी देख सकता है और छत्तीसगढ़ के व्यापारी से डील करके यहां से उस चावल को खरीद के ले जा करके अपने गुजरात में बेच सकता है। इससे क्या होगा, जो बिचौलियों का हस्तक्षेप कम होगा। पहले क्या करते थे, बिचौलिए किसान से कम कीमत पे खरीदते थे और ले जा करके बेच देते थे गुजरात के व्यापारी को, तो बीच में कमीशन खाते थे बिचौलिए। इसके लिए लाया गया आपका राष्ट्रीय कृषि बाजार का कॉन्सेप्ट। राष्ट्रीय कृषि बाजार जिसमें जो है एक इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल आपके कृषि उपज मंडियों में लगाया जाएगा, ठीक है। वहां पर जो है पूरे देश भर की कृषि उपज मंडियों को आपस में लिंक किया जाएगा, जिससे व्यापारी को जहां पर कम कीमत पर या उसके उचित कीमत पर जहां से उसको कृषि उपज मिलेगा वो वहां से उसे खरीद सकता है, ठीक। तो यह है आपका राष्ट्रीय कृषि बाजार का कॉन्सेप्ट। हमारे छत्तीसगढ़ के कुल चौदह कृषि उपज मंडियों को राष्ट्रीय कृषि बाजार में जोड़ा गया है। इंपॉर्टेंट है, ये चौदह के आंकड़े को याद रखना है। देखिए पहले चरण में राजनांदगांव, कवर्धा, भाटापारा, कुरुद, नवापारा, उसके बाद दूसरे चरण में रायपुर, दुर्ग, धमतरी, बिलासपुर, जगदलपुर, तीसरे चरण में राजिम, बालोद, मुंगेली, रायगढ़। इनको ये पूरे के पूरे चौदह कृषि उपज मंडी इस राष्ट्रीय कृषि बाजार से जुड़ चुके हैं, ठीक। इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखना। चौदह कृषि उपज मंडियां राष्ट्रीय कृषि बाजार में शामिल है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है प्रदेश में किसानों की संख्या। अभी हमने शुरू में देखा प्रदेश में कितने किसान परिवार है, हमने देखा था ना, देखिए पहले ही हमने देखा था हमारे प्रदेश में किसान परिवारों की संख्या कितनी है, 40.10 लाख। ये क्या है, ये आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के आंकड़ों के अनुसार है। लेकिन ध्यान दीजिएगा यहां पर भी जो है आपके किसानों की संख्या है, लेकिन ये जो किसानों की संख्या है ये भू अभिलेख 2019 के आधार पर है, ठीक है। ये आंकड़े भी दिए गए हैं, ये आंकड़े को भी थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। अगर प्रश्न में मेंशन कर दिया कि भू अभिलेख वर्ष 2019 के अनुसार प्रदेश में किसानों की संख्या, गवर्नमेंट अभी भी इस आंकड़े को लेकर के चलती है, ठीक है, कि किसानों की संख्या कितनी है, 37.46 लाख, जिसमें सीमांत कृषकों की संख्या है 21.93 लाख, लघु किसानों की संख्या है 8.31 लाख और दीर्घ किसानों की संख्या है आपका 7.32 लाख, ठीक है। तो ये आपके भू अभिलेख के अनुसार हमारे प्रदेश में किसानों की संख्या है, ठीक। इसको थोड़ा सा एक बार रीड कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है फसलों का रकबा एवं उत्पाद। <coughs> सॉरी, फसलों का रकबा एवं उत्पाद का मतलब कितने क्षेत्र में फसलों का उपज लिया जा रहा है, रकबा, और उसका उत्पादन कितना हो रहा है। देखिए हमारे प्रदेश में ये जो आप, आपका आंकड़ा है ये वर्ष 2020-21 का है। अब आप बोलेंगे हम आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 पढ़ रहे हैं और आंकड़ा जो है ये 20-21 का क्यों? क्योंकि आर्थिक सर्वेक्षण 21-22 का है जिसमें एक साल पहले के ही आंकड़े लिए जाते हैं, ठीक है। देखिए फसल का रकबा, प्रमुख फसल के अंतर्गत क्षेत्र, यानी कि कितने क्षेत्र में प्रमुख फसलों का उत्पादन किया गया, यह है आपके हजार हेक्टेयर में। ध्यान दीजिएगा हमारे छत्तीसगढ़ में सबसे ज्यादा क्षेत्र में धान की फसल ली गई। धान के बाद सेकंड नंबर पर है चना, थर्ड नंबर पर है लाख या तिवड़ा, फोर्थ नंबर पर है गेहूं और फिफ्थ नंबर पर है आपका मक्का। अगर हम आंकड़ों की बात करें तो ध्यान देंगे धान की फसल लगभग चार हजार तीन सौ उनचालीस हजार हेक्टेयर में लिया गया, चने की उपज तीन सौ चौदह हजार हेक्टेयर में, लाख की उपज एक सौ इकहत्तर हजार हेक्टेयर में, गेहूं की उपज एक सौ सड़सठ हजार हेक्टेयर में और मक्का की उपज एक सौ सैंतालीस हजार हेक्टेयर में इसकी उपज ली गई, ठीक। तो इसके आधार पर हमारे प्रदेश में किस कृषि उपज का रकबा सर्वाधिक पूछा जाए तो वो है आपका धान, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट देखिए सर्वाधिक अंतर्गत क्षेत्र, अगर ये तो आपका रैंडमली कृषि उपज हो गया। अब जैसे खाद्यान्न उत्पाद है उसमें उसके अंतर्गत अनाज भी आते हैं, दलहन भी आते हैं, तिलहन भी आते हैं। अगर प्रश्न पूछा जाएगा कि हमारे प्रदेश में किस अनाज का, किस अनाज कृषि उपज का सर्वाधिक क्षेत्र में उत्पाद, सर्वाधिक क्षेत्र में उसका रकबा लिया गया तो वो है धान। अगर दलहन पूछा जाए, दलहन के अंतर्गत आपका चना आता है, अरहर आता है, तिवड़ा आता है, ये सभी दलहन यानी कि दाल देने वाली फसल है, तो उन सभी में चना का उपज सर्वाधिक लिया गया। तिलहन, तिलहन यानी कि जिससे तेल निकाला जाता है, सोयाबीन हो गया, मूंगफली हो गया, तिल हो गया, रामतिल हो गया, सरसों हो गया, तो उसमें से सर्वाधिक क्षेत्र में आपके सोयाबीन की उपज ली जाती है, ठीक है, सोयाबीन की उपज ली जाती है। अब नेक्स्ट है फसलों का उत्पादन। अभी तो हमने उसका उपज लिया, अब उत्पादन ये भी आपका हजार मैट्रिक टन में है, ठीक है, ये हजार हेक्टेयर में था, ये हजार, ये क्या है, कितने क्षेत्र में बोया गया है पूछा जा रहा है। अब ये जो उत्पादन है ये हजार मैट्रिक टन में है, ध्यान दीजिएगा। हमारे प्रदेश में आपके वर्ष 2020-21 में सर्वाधिक उत्पादन रहा आपका धान का, धान के बाद मक्का, मक्का के बाद गेहूं, गेहूं के बाद चना, चना के बाद लाख या तिवड़ा। ठीक, अगर उत्पादन की बात करें तो धान का उत्पादन रहा तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर हजार मैट्रिक टन, मक्का का रहा पांच सौ बाईस हजार मैट्रिक टन, गेहूं का रहा दो सौ उनसठ हजार मैट्रिक टन, चना का रहा दो सौ अंठावन हजार मैट्रिक टन और लाख या तिवड़ा का रहा आपका एक सौ इक्कीस हजार मैट्रिक टन। ये ओवरऑल खाद्यान्न फसलों का है, ठीक है, ओवरऑल कृषि उपज का है। अगर हम इसे और कैटेगराइज करें, अगर अनाज की बात करें तो हमारे प्रदेश के सभी अनाज, <clears throat> देखिए अनाज के अंतर्गत आपका धान, गेहूं, ज्वार, बाजरा, ये सभी के सभी आपके अनाज है। ठीक, अनाज के अंतर्गत सर्वाधिक उत्पादन रहा आपका धान का, दलहन के अंतर्गत सर्वाधिक उत्पादन रहा आपका चना का, तिलहन के अंतर्गत सर्वाधिक आपका उत्पादन रहा सोयाबीन का। ठीक, ये हमारे प्रदेश में वर्ष 2020-21 में सर्वाधिक उत्पादन हुए कृषि उपज है। ठीक, नेक्स्ट देखिए आपका बुआई के समय के आधार पर, बुआई के समय के आधार पर यानी कि हमारे प्रदेश में खरीफ की फसल और रबी की फसल होती है। जैसे खरीफ की फसल जो कि जनरली जून जुलाई के आसपास बोई जाती है, इसे काटी जाती है आपके अक्टूबर नवंबर के आसपास, तो ये है आपके खरीफ की फसल और वैसे ही है आपके रबी की फसल, यानी कि बुआई के समय के आधार पर। देखिए सर्वाधिक रकबा अगर आप देखेंगे तो एक इंटरनेट पर सर्च करके खरीफ के अंतर्गत कौन कौन से फसलें आती है, रबी के अंतर्गत कौन कौन से फसलें आती है, इसे एक जगह नोट कर लीजिएगा। ठीक, अगर हम बात करें खरीफ फसलों में, खरीफ फसलों में सर्वाधिक रकबा रहा आपका धान का, ठीक है, धान का सर्वाधिक रकबा रहा और सर्वाधिक उत्पादन भी आपका धान का रहा। वहीं अगर हम रबी के फसल की बात करें तो रबी के फसल के अंतर्गत चना आता है, चना का आपका रकबा सर्वाधिक रहा और चना का उत्पादन सर्वाधिक रहा। कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन घुमा करके ये नहीं पूछेगा कि निम्नलिखित में से किस खाद्यान्न का सर्वाधिक रकबा रहा, ये नहीं पूछेगा। प्रश्न क्या पूछ देगा, निम्नलिखित में से किस रबी फसल का सर्वाधिक रकबा रहा। उसमें ऑप्शन में धान भी रहेगा, लेकिन धान क्या है, खरीफ की फसल है। रबी क्या है, ये ये आपका चना क्या है, रबी की फसल है। ठीक है, तो देख के थोड़ा सा अपना ऑप्शन सेलेक्ट करना। ठीक, <coughs> नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है कृषि फसलों की शुद्ध और कुल बोया गया क्षेत्र वर्ष 2020-21 के आधार पर। ठीक, अब देखिए शुद्ध बोया गया क्षेत्र क्या होता है और कुल बोया गया क्षेत्र क्या है। यहां क्या हो रहा है, बोया गया क्षेत्र, यानी कि कृषि उपज को कितने क्षेत्र में बोया गया। देखिए अब शुद्ध बोया गया क्षेत्र क्या है और कुल बोया गया क्षेत्र क्या है। देखिए शुद्ध बोया गया क्षेत्र यानी कि एक आपका खेती की जमीन है, उसमें एक किसान एक कृषि वर्ष में केवल एक ही उपज लेता है, तो वो कहलाएगा आपका शुद्ध बोया गया क्षेत्र। कुल बोया गया क्षेत्र का मतलब कई, देखिए कई कृषि, कई खेत जो है इतने उपजाऊ रहते हैं कि उसमें एक किसान पहले खरीफ की भी उपज ले लेता है, रबी की भी उपज ले लेता है, और कई बार क्या होता है थोड़े बड़े कोई कोई आपकी नकदी फसलों की भी उपज ले लेता है। यानी कि एक से अधिक बार, जैसे कि मान लीजिए एक किसान ने खरीफ की फसल ले ली, रबी की फसल ले ली, तो कितने बार उसने कृषि उपज लिया? दो बार। जैसे कि मान लीजिए इसका एरिया कितना है, एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर इसका कृषि भूमि का एरिया है। अब उसने एक कृषि वर्ष में कितना कृषि, कितने क्षेत्र में कृषि किया, एक हेक्टेयर में। वहीं दूसरे किसान की भूमि काफी उपजाऊ है, उसने पहले एक हेक्टेयर में आपका खरीफ, एक हेक्टेयर में उसने खरीफ की उपज ली, उसके बाद एक हेक्टेयर में उसने रबी की उपज ली। तो देखिए किसान का शुद्ध बोया गया क्षेत्र कितना होगा, एरिया कितना है, एक हेक्टेयर, लेकिन कुल बोया गया क्षेत्र कितना हो जाएगा इसका दो हेक्टेयर, क्योंकि ये दो बार उपज ले रहा है। ठीक है, तो ये है आपका शुद्ध बोया गया क्षेत्र और कुल बोया गया क्षेत्र। अगर हम प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्रफल की बात करें, देखिए इकोनॉमिक सर्वे में ही दिया गया है, वैसे तो आपका 137 के आसपास जो है छत्तीसगढ़ का भौगोलिक क्षेत्रफल है हेक्टेयर में, लेकिन अगर ये शुद्ध बोया गया क्षेत्र और कुल बोया गया क्षेत्र बात करेंगे तो यहां पर 140.44 लाख हेक्टेयर बताया है। ठीक है, तो इकोनॉमिक सर्वे के आंकड़े से फिलहाल हम छेड़छाड़ नहीं कर रहे। देखिए बोया गया क्षेत्र अगर हम देखेंगे तो हमारे प्रदेश में शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल यानी कि एक बार बोया गया क्षेत्रफल है 46.23 लाख हेक्टेयर। वहीं अगर एक से अधिक बार, एक से अधिक बार अगर बोया गया क्षेत्र है, जैसे कि मैंने बताया पहले अपने कृषि उपज में जो है आपके रबी की फसल लिया, फिर खरीफ की फसल लिया, फिर रबी की फसल लिया, तो एक से अधिक बार बोया गया जो क्षेत्रफल है वो है 10.89 लाख हेक्टेयर। अगर हम दोनों को जोड़ देंगे तो हमारे प्रदेश का कुल बोया गया क्षेत्रफल कितना है 57.12 लाख हेक्टेयर, जबकि शुद्ध बोया गया क्षेत्र कितना है तो आपका 46.23 लाख हेक्टेयर। प्रश्न पूछा जाए कि आपका शुद्ध बोया गया क्षेत्रफल कितना है तो 46.23 लाख हेक्टेयर, कुल बोया गया क्षेत्रफल कितना है तो सत्तावन दशमलव एक दो लाख हेक्टेयर। ठीक है, तो दोनों आंकड़े को आपको याद रखना है। अब जिलेवार अगर हम देखें शुद्ध और कुल बोया गया क्षेत्रफल के हिसाब से तो हमारे प्रदेश का सर्वाधिक शुद्ध बोले या कुल बोले सर्वाधिक जो रहा ये रहा आपके राजनांदगांव जिले का, और सबसे कम रहा आपके नारायणपुर जिले का। दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अभी देखिए ये जो आपके आंकड़े ये 28 जिलों के आधार पर है, इसमें 5 नए जिले शामिल नहीं है। अगर 28 जिलों के आंकड़े के हिसाब से देखा जाए तो हमारा राजनांदगांव जो जिला है ये क्षेत्रफल के आधार पर प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। एरिया ज्यादा है तो यहां पर कृषि भूमि ज्यादा होगी, कृषि भूमि ज्यादा होगी तो यहां पे शुद्ध और कुल बोया गया क्षेत्रफल भी ज्यादा होगा। नारायणपुर जो कि पूरा का पूरा अबूझमाड़ क्षेत्र है, जंगल वाला एरिया है, तो यहां पर कृषि भूमि क्या है, कम होगी, इस कारण से यहां पे शुद्ध एवं कुल बोया गया क्षेत्र कम है। नेक्स्ट देखिए उद्यानिकी फसलों का रकबा एवं उत्पादन। जैसे अभी हम लोग हम लोगों ने कृषि फसलों का देखा, वैसे ही उद्यानिकी फसलों का है आपके वर्ष 2020-21 के आधार पर। उद्यानिकी फसलों में अगर हम देखें तो उद्यानिकी फसलों में रकबा के आधार पर अगर हम क्रम देखें तो सर्वाधिक रकबा रहा सब्जी का, उसके बाद फल, फिर मसाला, फिर पुष्प, फिर आपके औषधि एवं सुगंधित फसल। देखिए इसके भी जो है कई बार प्रश्न पूछा जाता है कि उद्यानिकी फसलों का रकबा के आधार पर वर्ष 2020-21 में उन्हें घटते क्रम में व्यवस्थित करे। तो ये सीक्वेंस को थोड़ा सा याद रखना है। सब्जी, फल, मसाला, पुष्प और आपके औषधि एवं सुगंधित फसल। एक साल का प्रश्न पूछा गया था कि वर्ष 2020-21 में औषधि फसलों में से निम्नलिखित में से किसका रकबा सर्वाधिक रहा, तो वो है आपका सब्जी का। नेक्स्ट है उत्पादन। अगर हम देखें तो सर्वाधिक उत्पादन सब्जी, फल, मसाला, पुष्प, औषधि एवं सुगंधित दोनों सेम है। ठीक है, देखिए एक है आपका फल सब्जी मंडी, एक होता है कृषि उपज मंडी और ये है आपका फल सब्जी मंडी। हमारे प्रदेश में कुल कितने फल सब्जी मंडी है पूछा जाए तो हमारे प्रदेश में कुल फल सब्जी मंडी की संख्या है छह। कितना, कौन कौन सा है आपका? रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग, रायगढ़, राजनांदगांव और पखांजूर। ठीक है, ये जो आपके छह जगह पर फल सब्जी मंडी है। कृषि उपज मंडी हम देख चुके हैं, हम अक्सर कृषि उपज मंडी पढ़ते हैं। ये क्या है? फल सब्जी मंडी, ठीक, यानी कि उद्यानिकी फसलों के बेचने के लिए। नेक्स्ट देखिए जल संसाधन। जल संसाधन हमारे छत्तीसगढ़ में जो है आपके जल संसाधन कितना अवेलेबल है वो बताया जा रहा है। केंद्रीय भूजल बोर्ड के रिपोर्ट के अनुसार हमारे प्रदेश में सतही जल की मात्रा, देखिए पानी जो है दो तरीके से मौजूद है हमारे पूरे भारत भर में, भारत बोलिए छत्तीसगढ़ बोलिए। एक तो सतह के ऊपर, सतह के ऊपर जो नदियां बह रही है, जो आपके तालाब बने हुए हैं, जो जलाशय बने हुए हैं, ये सतह के ऊपर होगा। सतह के नीचे जो आप घरों में जो बोरवेल करवाते हैं, जो जमीन के नीचे का जो पानी जो निकाल करके अपने उपयोग में लेते हैं बोरवेल के माध्यम से, वो सतह के नीचे का पानी कहलाता है। सतही पानी का मतलब जो सतह के ऊपर जमीन में जो नदियां बह रही है, जो तालाब बने हुए, ये सतह के ऊपर का पानी कहलाता है। ठीक है, जो कुएं खोद करके जो जमीन के अंदर का जो हम पानी यूज करते हैं वो सतह के नीचे का पानी कहलाएगा। बोरवेल के माध्यम से जो हम पानी यूज करेंगे वो सतह के नीचे का पानी कहलाएगा। ठीक है, तो देखिए हमारे प्रदेश में सतही जल की मात्रा कितनी है, यह है अड़तालीस हजार दो सौ छियानवे मीट्रिक घन मीटर, जबकि उपयोग में लाया जा रहा है इतने तो सतही जल है, इतने सतही जल में उपयोग में लाया गया जल है आपका इकचालीस हजार दो सौ सत्तर मीट्रिक घन मीटर। ठीक है, जल की मात्रा कितनी है, सतही जल की मात्रा, यानी कि लैंड एरिया में जो न, जो आपकी नदियां बह रही है, जो तालाब है, ठीक है, जो जलाशय है, उनमें जल की मात्रा कितनी है, अड़तालीस हजार दो सौ छियानवे मीट्रिक घन मीटर, जिसमें से हम उपयोग में अपने खुद के उपयोग में कितना ला रहे हैं, इकचालीस हजार दो सौ सत्तर मीट्रिक घन मीटर। भूगर्भिक जल की मात्रा यानी कि जमीन के नीचे की जल की मात्रा, यानी कि जो मैंने आपको एग्जांपल दिया कुआं और बोरवेल का, जमीन के अंदर जो पानी की मात्रा वो है आपका ग्यारह हजार छह सौ तीस मीट्रिक घन मीटर, जिसमें से केवल चौवालीस प्रतिशत ही उपयोगी है अपने उपयोग के लिए। भूजल संरक्षित क्षेत्र, ठीक है, हमारे प्रदेश में जो है टोटल 110 विकासखंड ऐसे हैं जो कि आपके सुरक्षित है, जहां पे जल की पर्याप्त मात्रा है। हमारे प्रदेश के 27 विकासखंड ऐसे हैं जो कि आंशिक रूप से जल की मात्रा में संकटपूर्ण श्रेणी के अंतर्गत आते हैं और लगभग 9 विकासखंड ऐसे हैं जो पूर्णतः संकटपूर्ण श्रेणी के अंतर्गत आते हैं। तो प्रश्न पूछा जाएगा कि केंद्रीय भूजल बोर्ड की रिपोर्ट के अनुसार हमारे प्रदेश में पूर्णतः संकटपूर्ण श्रेणी के अंतर्गत कितने विकासखंड आते हैं, तो उनकी संख्या कितनी है, नौ। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका सिंचाई संसाधन। छत्तीसगढ़ का भौगोलिक क्षेत्रफल, छत्तीसगढ़ भौगोलिक क्षेत्रफल है आपका एक सौ सैंतीस दशमलव नौ लाख हेक्टेयर। जैसे कि मैंने आपको बताया था, यहां पर अभी हमने देखा था, यहां पर देखिए, यहां पर जो आपका छत्तीसगढ़ में शुद्ध एवं कुल बोया गया क्षेत्र है वहां पर कितना दिखाया गया है, एक सौ चालीस दशमलव चार चार लाख हेक्टेयर छत्तीसगढ़ भौगोलिक क्षेत्रफल। जबकि यहां पर कितना लिखा हुआ है, यहां पर छत्तीसगढ़ में आपका सिंचाई संसाधन वाले टॉपिक में लिखा हुआ है छत्तीसगढ़ का भौगोलिक क्षेत्रफल एक सौ सैंतीस दशमलव नौ शून्य लाख हेक्टेयर। ठीक, एक्चुअली में छत्तीसगढ़ का भौगोलिक क्षेत्रफल इतना ही है, लेकिन आर्थिक सर्वेक्षण में वो शुद्ध एवं कुल बोया गया क्षेत्र वाले टॉपिक में उसने एक सौ चालीस लाख हेक्टेयर छत्तीसगढ़ भौगोलिक क्षेत्रफल मेंशन किया है। ठीक है, तो आर्थिक सर्वेक्षण के आंकड़े में हम किसी प्रकार का कोई भी छेड़छाड़ नहीं कर सकते, तो जैसा दिया गया है वैसा ही हमने मेंशन किया है। लेकिन एक्चुअली में जो छत्तीसगढ़ जो भौगोलिक क्षेत्रफल है वो है एक सौ सैंतीस दशमलव नौ शून्य लाख हेक्टेयर। देखिए, प्रदेश की कुल सृजित सिंचाई क्षमता मार्च 2020 तक की स्थिति में है इक्कीस दशमलव तीन चार लाख हेक्टेयर। ध्यान दीजिएगा, यहां क्या वर्ड यूज हो रहा है, सृजित सिंचाई क्षमता, यानी कि जो हम नदियों के मार्ग में जो बड़े बड़े बांध बना रहे हैं, जो बड़े बड़े जलाशय बना रहे हैं, तो उन जलाशय उस उन जलाशयों को किसने बनाया, हमने बनाया। हमने बनाया यानी कि हमने उसका निर्माण किया, हमने उनका सृजित उसका सृजित किया। तो हमारे द्वारा जो सृजित सिंचाई क्षमता है, यानी कि बांध हमने क्यों बनाया, सिंचाई करने के लिए। ठीक है, कोई नदी बह रही है उसके मार्ग में अगर हम बांध बना रहे हैं तो उसका बांध के पानी का उपयोग तो करेंगे, उससे सिंचाई तो उसका सिंचाई के लिए उसका उपयोग तो करेंगे। तो देखिए, प्रदेश की कुल सृजित सिंचाई क्षमता बोल रहा है, यानी कि हमारे द्वारा बनाया गया। देखिए, सृजित सिंचाई क्षमता का मतलब हमारे प्रदेश में सिंचाई जो है कृषि के माध्यम से, सॉरी आपका वर्षा के माध्यम से भी होती है, जो पानी गिरता है उससे भी जो है सिंचाई होती है। ठीक, बरसात के पानी से भी फसलों को जो है आपका फसलों की सिंचाई होती है ना। तो देखिए, बारिश का जो पानी गिर रहा है, बारिश के पानी से भी सिंचाई होती है, लेकिन यहां पे वर्ड क्या यूज हो रहा है, सृजित सिंचाई क्षमता, यानी कि हमारे द्वारा बनाए गए संसाधनों से, हमारे द्वारा बनाए गए संसाधनों से जो हमारी सृजित सिंचाई क्षमता कितनी है मार्च 2021 तक की स्थिति में, वो है इक्कीस दशमलव तीन चार लाख हेक्टेयर। ठीक, प्रदेश की कुल सिंचाई प्रतिशत, यानी कि हमारे द्वारा इस सृजित सिंचाई क्षमता से हम प्रदेश में 34.45% क्षेत्र को सिंचित कर सकते हैं। देखिए, हमारे पास जो है इतने संसाधन मौजूद है, इतने जलाशय मौजूद है कि हम हम जो है 21.34 लाख हेक्टेयर भूमि को सिंचित कर सकते हैं। यानी कि प्रदेश की कुल सिंचाई का प्रतिशत जो है इस सृजित सिंचाई क्षमता के माध्यम से हम 38.45% क्षेत्र की सिंचाई कर सकते हैं समस्त सिंचाई स्रोतों के माध्यम से। यानी कि हम जित, हमारे पास जितने भी आपके सृजित सिंचाई क्षमता है, ठीक है, जितनी भी सिंचाई सृजित सिंचाई क्षमता है उसमें से हम केवल 36% ही, केवल 36% ही वर्तमान में सिंचाई कर पा रहे हैं। समझे? देखिए, हमारे पास इतने सारे जल संसाधन मौजूद है कि हम लगभग 21.34 लाख हेक्टेयर भूमि को सिंचित कर सकते हैं, इतना कर सकते हैं, लेकिन इतना हो रहा है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि जल संसाधन जो आपके बनाए गए हैं, जो बड़े-बड़े डैम बनाए गए हैं, जो बड़े-बड़े बांध बनाए गए हैं, उससे सिंचाई करने के लिए दूर-दूर तक नहरें निकालनी पड़ती है। निकाली जा सकती है लेकिन बनाई नहीं गई है। तो वही बोला जा रहा है कि इससे 21.34 लाख हेक्टेयर भूमि को सिंचित किया जा सकता है, यानी कि प्रदेश का कुल 38.45% एरिया सिंचित किया जा सकता है, लेकिन समस्त सिंचाई स्रोतों के माध्यम से 36% सिंचित किया जा रहा है। ठीक है, अगर निर्मित एवं निर्माणाधीन सिंचाई योजनाओं की हम बात करें तो हमारे प्रदेश में 8 बृहद, 37 मध्यम, 2447 लघु सिंचाई परियोजना, 30 नलकूप योजना और 806 एनीकट निर्मित है, जबकि निर्माणाधीन में 4 बृहद, 1 मध्यम, 333 लघु सिंचाई योजना, 1 नलकूप योजना और 161 एनीकट आपके निर्माणाधीन है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है समस्त सिंचाई संसाधनों के अनुसार सिंचित क्षेत्र जून 2021 तक की स्थिति में। एक है शुद्ध सिंचित क्षेत्र और दूसरा है कुल सिंचित क्षेत्र। यह भी कोई नया नहीं है, यह भी वही है आपका शुद्ध बोया गया क्षेत्र, कुल बोया गया क्षेत्र। यानी कि एक कृषि भूमि है जिसको हमने एक फसल लिया, एक फसल लिया तो उस फसल के लिए इस भूमि को सींचना पड़ेगा, तो ये कितने बार काउंट होगा आपका? एक, कितनी भूमि है ये? एक हेक्टेयर भूमि है। ठीक है, एक हेक्टेयर भूमि है तो इसको एक बार सींचा गया तो ये एक बार काउंट होगा। जबकि एक कृषि भूमि है जो काफी उपजाऊ है, कितनी है? एक हेक्टेयर है, एक हेक्टेयर भूमि है, इसमें दो फसल लिया गया, दो फसल लिया गया और इसे सींचा गया तो ये दो हेक्टेयर भूमि काउंट होगी सिंचाई के लिए। तो वही बोला जा रहा है शुद्ध सिंचित क्षेत्र। ठीक है, ध्यान देंगे, शुद्ध सिंचित क्षेत्र है हमारे प्रदेश में 15.989 लाख हेक्टेयर, जबकि कुल सिंचित क्षेत्र है 21.407 लाख हेक्टेयर। यानी कि देखिए केवल एक बार अगर हम सिंचाई काउंट करें तो 15.989 लाख हेक्टेयर है। ठीक है, जबकि कुल की बात हो रही है, कुल की बात मतलब जिसमें एक बार जो किया गया है वो भी और दो बार यानी कि एक से अधिक फसलों में जो सिंचाई की गई है उसे भी काउंट अगर हम करें तो कुल सिंचित क्षेत्र है हमारे प्रदेश में 21.407 लाख हेक्टेयर। सर्वाधिक उपयुक्त सिंचाई संसाधन हमारे प्रदेश में है आपके नहरें एवं जलाशय, यानी कि जो बड़े बड़े हमने डैम बनाए हैं और उस डैम से जो हमने जलाशय निकाली है, ठीक है, डैम बनाया गया है और उस डैम से आजू बाजू से जो है दूर दूर तक वहां पे हमने नहरें बनाई है, उसके माध्यम से हमारे प्रदेश में सबसे उपयुक्त, सबसे सर्वाधिक उपयुक्त सिंचाई संसाधन है। देखिए यहां पर जो है कुछ परसेंटेज दिया गया, इस परसेंटेज से क्वेश्चन आया हुआ है, पता नहीं ये लाइन कैसे ड्रॉ हो गया, देख लीजिएगा। देखिए उपयोग किए जाने वाले सिंचाई संसाधन, उपयोग किए जाने वाले सिंचाई संसाधन हमारे प्रदेश में सर्वाधिक जो आपका सिंचाई है वो नहरें एवं जलाशय के माध्यम से आपका बावन परसेंट होता है।
नलकूप के माध्यम से 29 परसेंट ये परसेंटेज आया हुआ है। हमारे प्रदेश में 29 परसेंट जो आपका सिंचाई है नलकूप के माध्यम से होता है, उसके बाद है तालाब और उसके बाद है कुआं। सबसे कम कुएं से होता है, सर्वाधिक किससे हो रहा है? आपके नहरें एवं जलाशय से। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत प्रश्न पूछा जाएगा, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंतर्गत प्रदेश की कौन सी एक परियोजना सम्मिलित नहीं है? ध्यान दीजिएगा, तीन परियोजना सम्मिलित है। केलो वृहद सिंचाई परियोजना जो कि रायगढ़ में है, खारंग सिंचाई परियोजना जो कि बिलासपुर में है, और एक है आपका मनियारी सिंचाई परियोजना जो कि आपका मुंगेली वाले क्षेत्र में है, ठीक है। जिसमें से केलो वृहद सिंचाई परियोजना ये 22,810 हेक्टेयर है, खारंग सिंचाई परियोजना जिससे जो है आपके 8,300 हेक्टेयर एरिया जो है इसके अंतर्गत लाभान्वित होगा, और आपके मनियारी सिंचाई परियोजना के अंतर्गत 11,515 हेक्टेयर जो है इसके अंतर्गत लाभान्वित होगा। तो इन तीन परियोजनाओं के अलावा, इन तीन सिंचाई परियोजना के अलावा कोई भी एक नया नाम अगर आपको देखने के लिए मिलेगा तो प्रधानमंत्री किसान सिंचाई योजना के अंतर्गत सम्मिलित नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका पशु एवं मत्स्य विकास। अब पशुधन और आपके मत्स्य से पढ़ेंगे। जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया, कृषि एवं संबद्ध सेवा, कृषि एवं संबद्ध सेवा के अंतर्गत कृषि आता है, सॉरी फसलें आती है, पशुपालन, मछली पालन और आपके वन उद्योग, लाठी बनाना, ये सभी आते हैं। तो देखिए हमारे प्रदेश के जीएसडीपी में वर्ष 2021-22 में स्थिर कीमतों पर भागीदारी, पशुधन की भागीदारी है चार लाख सत्रह हजार एक सौ सत्तासी लाख, ठीक है। अगर हम परसेंटेज में बात करें तो हमारे छत्तीसगढ़ के कुल जीएसडीपी का 1.63% हिस्सा आपके पशुधन का है। अगर मत्स्य उद्योग की बात करें तो मत्स्य उद्योग की भागीदारी है आपका पांच लाख बयासी हजार तीन सौ पैंतीस लाख, जो कि कुल जीएसडीपी का आपका 2.27% हिस्सा रखता है, ठीक। अब देखिए हमारे प्रदेश में जो है आपका बकरी प्रजनन प्रक्षेत्र, इससे क्वेश्चन आते हैं सिंगल वन लाइनर क्वेश्चन, यानी कि बकरियों के प्रजनन का प्रक्षेत्र। एक मौजूद है आपका सरोरा जो कि मौजूद है रायपुर में, दूसरा है रामपुर या इसे ठाठापुर के नाम से जाना जाता है जो मौजूद है कबीरधाम में। सूकर प्रजनन प्रक्षेत्र हमारे प्रदेश के तीन स्थानों पर है, एक है एक है सकालो जो कि सरगुजा में है, दूसरा है परचनपाल जो कि बस्तर में है, तीसरा कुनकुरी जो कि जशपुर में अभी प्रस्तावित है, ठीक है। नाम याद रखिएगा, किस्मत फूटी रही तब इससे क्वेश्चन आएंगे। वैसे आया हुआ क्वेश्चन है आपके बकरी प्रजनन प्रक्षेत्र से। देखिए पशु संगणना की अगर हम बात करें तो लेटेस्ट आंकड़ा है आपका 2019 का। 2019 के लेटेस्ट आंकड़े के अनुसार हमारे प्रदेश में गौ और भैंस वंशीय जो पशु है उनकी संख्या है आपके 36.73 लाख, बकरे और बकरियों की संख्या है 40.05 लाख, सूकर की संख्या है आपके 5.27 लाख और कुटकुट एवं बतख की संख्या है एक सौ सत्तासी दशमलव एक दो लाख, ठीक है। तो ये आंकड़े को भी याद रख लीजिएगा, ये आपके गौ एवं भैंस वंशीय से एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, आंकड़े आते हैं, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका मछली पालन। ध्यान दीजिएगा, हमारे प्रदेश में जो कुल उपलब्ध जल क्षेत्र है, उपलब्ध जल क्षेत्र का मतलब ध्यान दीजिएगा, यानी कि पानी वाला जो एरिया है वो है आपका एक दशमलव नौ दो लाख हेक्टेयर। इतने भूमि पर आपके जल यानी कि वाटर मौजूद है और इस जल क्षेत्र में से मछली पालन टोटल एक दशमलव आठ एक दो लाख हेक्टेयर पे मछली पालन विकसित किया गया है, यानी कि इतने एरिया में से 94.38% एरिया जो है आपके मछली पालन के लिए उपलब्ध है। कुल जल क्षेत्र कितना है? 1.920 लाख हेक्टेयर, जिसमें से 1.812 लाख हेक्टेयर में मछली पालन किया जा रहा है, जो कि कुल उपलब्ध जल क्षेत्र का 94.38% एरिया आपके मछली पालन के लिए उपयोग में लाया जा रहा है। अगर हम मत्स्य उत्पादन की बात करें तो मत्स्य उत्पादन में वर्ष 2020-21 के अनुसार मत्स्य उत्पादन हमारे प्रदेश में रहा 5.77 लाख मैट्रिक टन, जिसमें वृद्धि हुई है पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में 7.34%। जबकि मत्स्य बीज उत्पादन, एक तो ये मछली उत्पादन यानी कि जो मछली, बड़े मछली की बात हो रही है, और मत्स्य बीज का मतलब जो आपके मछलियों के अंडे होते हैं, ठीक है। ये 2020-21 में रहा अट्ठाईस हजार, अट्ठाईस हजार आठ सौ पांच लाख स्टैंडर्ड फ्राई, ठीक, यानी कि मछलियों के बीज जिससे मछली बनते हैं उसकी बात हो रही है। देखिए हमारा जो छत्तीसगढ़ है वो मछली उत्पादन, मछली पालन के क्षेत्र में हमारा छत्तीसगढ़ छठवें स्थान पर था, लेकिन मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने एक एक समारोह में जाकर के उन्होंने बताया कि हमारा छत्तीसगढ़ मछली पालन के क्षेत्र में देश में पांचवें स्थान पर है, ठीक है। आज भी बहुत सारे बुक में छठवां स्थान को फॉलो किया जा रहा है, लेकिन जनसंपर्क विभाग के ऑफिशियल वेबसाइट में बहुत से लोगों ने मेरे से क्वेश्चन किया था, जो हमारा पिछला करंट अफेयर का बुक आया था उसे बहुत से लोग बोल रहे थे कि सर आप इसमें गलती से पांच, पांचवा लिख दिए। आप जनसंपर्क विभाग का ऑफिशियल वेबसाइट सर्च करेंगे जिसमें मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने ही स्टेटमेंट दिया कि हमारा छत्तीसगढ़ मछली पालन के क्षेत्र में पांचवें स्थान पर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट कृषि संबंधित कुछ महत्वपूर्ण योजनाएं। ये योजनाएं थोड़ा सा इसको शॉर्ट में चलूंगा, चीजें बोर्ड पर लिखी हुई है, केवल जो चीज समझना है उस पर ध्यान देना। देखिए पहला है आपका सूक्ष्म सिंचाई योजना, यह संबंधित है आपका स्प्रिंकलिंग से, ड्रिप एवं टपक सिंचाई। देखिए ये ड्रिप एवं टपक सिंचाई क्या होता है, प्रत्येक जो आपके जल के प्रत्येक बूंद का अधिक से अधिक उपयोग करना। आप कई जगह देखे होंगे जो एक जगह जो है ऐसे फव्वारा लगाया जाता है जो दूर दूर तक पानी को छिटकाता है, यह है आपका ड्रिप सिंचाई, स्प्रिंकलर, इसको स्प्रिंकलर बोलते हैं। पानी के हर एक बारीक से बारीक बूंद का प्रयोग करना, इसका उद्देश्य क्या है, कम पानी का उपयोग करके अधिक से अधिक क्षेत्र को सिंचित करना। देखिए इस आपके सूक्ष्म सिंचाई योजना के अंतर्गत हमारे प्रदेश में 1.86 लाख हेक्टेयर वर्ष 2020-21 के स्थिति में 1.86 लाख हेक्टेयर इस सूक्ष्म सिंचाई योजना के अंतर्गत सिंचित है। अगर हम इसमें बात करें तो इसमें स्प्रिंकलर लगाने के लिए, किसानों को अपने खेत में स्प्रिंकलर लगाने के लिए लघु सीमांत कृषकों को 70% और अन्य किसानों को 50% का अनुदान दिया जाता है। अब इसमें देख लीजिए, इसमें अगर देखा जाए तो ये केंद्र और राज्य सरकार दोनों के सहयोग से ये योजना चल रही है। इसमें जो आपका 70% है उसमें से 33% आपका केंद्र केंद्र देगा और थर्टी थ्री परसेंट केंद्र देगा और सैंतीस प्रतिशत आपका राज्य देगा, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा। स्प्रिंकलर से संबंधित है आपका सूक्ष्म सिंचाई योजना, ठीक है, किससे संबंधित है? स्प्रिंकलर से संबंधित है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका किसान समृद्धि योजना। किसान समृद्धि योजना और शाकंभरी योजना दोनों सेम है, दोनों के दोनों आपके नलकूप से संबंधित है, ध्यान देंगे। देखिए ये जो आपका किसान समृद्धि योजना है ये वृष्टि छाया प्रदेशों के लिए, वृष्टि छाया प्रदेश देखिए जो आपका मैकाल पर्वत श्रेणी के नीचे बसे हुए जो आपके जिले हैं, जैसे कि आपका राजनांदगांव जिला, कबीरधाम जिला, मुंगेली, गोरेला पेंड्रा मरवाही, ये सभी के सभी आपके मैकाल पर्वत श्रेणी के नीचे बसे हुए जिले हैं, ये सभी के सभी आपके वृष्टि छाया प्रदेश के अंतर्गत आते हैं। तो वृष्टि छाया प्रदेशों के लिए नलकूप से संबंधित जो योजना है ये है आपका किसान समृद्धि योजना, किसान समृद्धि योजना। और एक है शाकंभरी योजना, ये भी नलकूपों से ही संबंधित है, लेकिन ये राज्य के समस्त जिलों के लिए है। देखिए इसका उद्देश्य क्या है, भूजल के भूजल का नलकूप द्वारा समुचित उपयोग करना, यानी कि वही बोरवेल करा करके जमीन के पानी का उपयोग आपके सिंचाई के लिए करना। इसमें ध्यान देंगे इस किसान समृद्धि योजना, सबसे पहली चीज तो ये किसान समृद्धि योजना किनके लिए है, ये आपके वृष्टि छाया प्रदेश के आपके जिलों के लिए है। इसमें नलकूप प्लस पंप प्रतिस्थापित करने के लिए इसमें अनुदान दिया जाता है, ये एक राज्य पोषित योजना है। इसमें एससी और एसटी कैटेगरी के जो आपके किसान है उन्हें तिरालीस हजार रुपए, ओबीसी के जो किसान है उन्हें पैंतीस हजार रुपए, जनरल वर्ग के किसानों को पच्चीस हजार रुपए दिया जाता है। जबकि शाकंभरी योजना ये भी नलकूप से संबंधित है, ये आपके राज्य के समस्त जिलों में है। प्रदेश जो प्राकृतिक जल स्रोत है, यानी कि वही सेम जमीन के जल के स्रोत का सिंचाई संसाधनों का विकास करना, इसमें जो आपके लघु सीमांत कृषक है उन्हें नलकूप निर्माण के लिए 50 प्रतिशत और पंप खरीदने के लिए 75 प्रतिशत का अनुदान दिया जाता है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय उद्यानिकी मिशन। ये जो राष्ट्रीय उद्यानिकी मिशन है ये दसवीं पंचवर्षीय योजना 2005-6 में ये लागू किया गया। इसका उद्देश्य बागवानी फसलों के उत्पादन में वृद्धि करना। ये जो है ये केंद्र प्रवर्तित योजना है। इसमें हमारे प्रदेश के 20 जिले शामिल है। कौन कौन से? बिलासपुर, गोरेला पेंड्रा मरवाही, दुर्ग, कबीरधाम, रायगढ़, कोरबा, सरगुजा, जगदलपुर, आपका रायपुर, ठीक है, जगदलपुर यानी कि बस्तर, कोरिया, जशपुर, राजनांदगांव, मुंगेली, बेमेतरा, बालोद, बलरामपुर, सूरजपुर, कोंडागांव, गरियाबंद और बलौदा बाजार, ये आपके जिले शामिल है। नेक्स्ट है लघुत्तम सिंचाई योजना। लघुत्तम सिंचाई योजना जो कि तालाबों के निर्माण संबंधित है, ये राज्य सरकार की योजना है, राज्य पोषित योजना है, जिसमें 40 लाख हेक्टेयर तक की सिंचाई क्षमता के तालाबों का निर्माण किया जाता है। ठीक है, शासकीय भूमि में शत प्रतिशत अनुदान के साथ शासकीय भूमि शासकीय व्यय पर यह किया जाता है। देखिए क्या होता है इसमें, अगर किसी क्षेत्र में किसानों की संख्या कम है तो वहां पर तालाबों का निर्माण किया जाता है। तालाबों का निर्माण एक जो है शासकीय भूमि, गवर्नमेंट की जो भूमि है वहां पर गड्ढा खोद करके तालाब का निर्माण किया जाता है। लगभग 40 हेक्टेयर तक की यहां पर सिंचाई क्षमता वाले तालाबों का निर्माण किया जाता है। ठीक है, गवर्नमेंट की जमीन है, गवर्नमेंट ही बनवा रही है, तो क्या है शत प्रतिशत शासकीय व्यय पर इसका निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट है आपका अक्ति बीज संवर्धन योजना। अक्ति बीज संवर्धन योजना यह संचालित है कृषक समग्र विकास योजना के अंतर्गत। यह भी राज्य सरकार की ही एक पोषित योजना है, छत्तीसगढ़ सरकार की योजना है। इसका उद्देश्य है गुणवत्ता युक्त प्रमाणित बीजों की उचित मूल्य पर उपलब्धता सुनिश्चित करना। यहां पर मतलब क्या है, देखिए जनरली क्या होता है कि किसानों की कृषि उपज खराब क्यों होती है, वो क्या करते हैं, आपके बहुत पुराने, बहुत पुराने और आपके कम गुणवत्ता वाले कृषि कम गुणवत्ता वाले बीजों का उपयोग करते हैं, जिसके कारण क्या होता है, अक्सर कृषि उपज बौने पैदा होते हैं, यानी कि जो उसकी फसल होती है वो कम हाइट की बौने होती है। तो ये जो आपका अक्ति बीज संवर्धन योजना है, इसमें गुणवत्ता युक्त प्रमाणित बीजों की उचित मूल्य पर उपलब्धता सुनिश्चित करना। इसमें क्या होता है, जो अनाज वाली फसल की जो बीज है वो पांच हजार रुपए प्रति कुंटल, सॉरी पांच सौ रुपए प्रति कुंटल, और जो तिलहन की बीज है वो एक हजार रुपए प्रति कुंटल की दर से दिया जाता है किसानों को उचित मूल्य पर। नेक्स्ट है सूरज धारा योजना। ये क्या है, बीजों की अदला बदली। देखिए इसमें किसान क्या है, उच्च गुणवत्ता वाले बीज खरीद रहे हैं। ये आपका सूरज धारा योजना है, इसमें क्या है कि किसानों को अलाभकारी बीज, यानी कि वही बीज काफी पुराने बीज जिससे क्या है फसल खराब हो सकती है, अलाभकारी बीज के बदले में लाभकारी फसल एवं उन्नत बीज, लाभकारी फसल के उन्नत बीज प्रदान करना। इसमें प्रावधान क्या है, एक हेक्टेयर तक प्लस प्राथमिकता, एक हेक्टेयर तक के क्षेत्र में जो आपका कृषि उपज लिया जा सकता है उनको प्राथमिकता दी जाएगी, जिसमें दलहन एवं तिलहन के बीजों को दिया जाएगा। देखिए इसमें जो है बीजों को खरीदना पड़ रहा है, इसमें अनाज फसल और तिलहन फसल शामिल है। इसमें क्या है, इसमें कंडीशन क्या है, एक हेक्टेयर तक की भूमि के लिए दिया जाएगा और इसमें दलहन और तिलहन फसलों का ही दिया जाएगा और इसमें खरीदना नहीं पड़ेगा। आप अपने पास का बीज ला करके हमें दीजिए और हमारे पास से जो है उच्च गुणवत्ता वाला बीज लेकर के जाइए। नेक्स्ट है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। इस योजना की शुरुआत हुई आपके वर्ष 2019 में, आपका औपचारिक तौर पर, ऑफिशियल तौर पर। इसमें लाभार्थी क्या है, किसान परिवार जिनका नाम भू अभिलेख में दर्ज है। अभी हमने देखा था भू अभिलेख का रिकॉर्ड, भू अभिलेख में दर्ज है, अपवर्जन के श्रेणी में नहीं आते, जो अपवर्जन के श्रेणी में नहीं आते। अनुदान क्या है, इसमें छह हजार रुपए प्रति वर्ष, दो हजार रुपए प्रति चार माह में केंद्र सरकार के द्वारा प्रदान की जाती है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के अंतर्गत। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका कृषक जीवन ज्योति योजना। कृषक जीवन ज्योति योजना, इसका डेट इंपॉर्टेंट है। कृषक जीवन ज्योति योजना की शुरुआत हुई 2 अक्टूबर 2009 को। उद्देश्य क्या है, कृषि पंपों के विद्युत की खपत पर छूट, कृषि पंपों के विद्युत की खपत पर छूट। इसमें हितग्राही है आपका 5.8 लाख, 5.81 लाख जो है कृषि, 5.81 लाख हितग्राही है आपकी कृषक जीवन ज्योति योजना के अंतर्गत सितंबर 2021 तक की स्थिति में। देखिए इसमें छूट किस प्रकार से दी जाती है, किसानों को विद्युत खपत में छूट दी जा रही है। विद्युत खपत में छूट का मतलब जैसे कि बिजली बिल में छूट, तीन हॉर्स पावर तक के अगर पंप कोई किसान यूज कर रहा है तो उसे 6000 यूनिट प्रति वर्ष छूट दी जाएगी। 6000 यूनिट के ऊपर फिर वो जितना यूज करेगा उसका उसे बिजली बिल देना पड़ेगा। और तीन से पांच हॉर्स पावर तक का अगर कोई किसान किसान जो है आपकी कृषि पंप यूज कर रहा है तो उसे 7500 यूनिट प्रति वर्ष छूट दिया जाएगा। साढ़े सात हजार से एक्स्ट्रा वो जितना भी आपका आपका बिजली यूज करेगा उसका उसे बिजली बिल देना पड़ेगा। देखिए छत्तीसगढ़ में जो है आपके इस कृषक जीवन ज्योति योजना में जो है छत्तीसगढ़ सहज बिजली बिल योजना के अंतर्गत इस कृषक जीवन ज्योति योजना को लाया गया। इसका उद्देश्य क्या है? कृषि पंपों के बिजली बिल का टैरिफ रेट के स्थान पर फ्लैट रेट, टैरिफ रेट के स्थान पर फ्लैट, फ्लैट रेट क्या होता है ध्यान समझिएगा। यह लागू किया गया, यानी कि छत्तीसगढ़ सहज बिजली बिल योजना के अंतर्गत इस कृषक जीवन ज्योति योजना को लाया गया। कब लाया गया? अगस्त 2018 से, ठीक है, अगस्त 2018 से। देखिए ये लागू कब हुआ? 2 अक्टूबर 2009 को। अगस्त 2018 से इसे छत्तीसगढ़ सहज बिजली बिल योजना के अंतर्गत लाया गया। इसका उद्देश्य क्या है? टैरिफ रेट के स्थान पर फ्लैट रेट, यानी कि पांच हॉर्स तक या उससे कम के अगर पंप है तो पहले और दूसरे पंप के लिए दो सौ रुपए प्रति हॉर्स पावर प्रति माह देना होगा। पांच हॉर्स पावर तक या उससे कम पर तीसरे, चौथे या अन्य पंप पर तीन हॉर्स, तीन, तीन सौ रुपए प्रति हॉर्स पावर प्रति माह देना होगा। पांच, पांच हॉर्स पावर से ज्यादा के लिए, पांच हॉर्स पावर से ज्यादा के लिए पहले और दूसरे पंप पर दो सौ रुपए प्रति हॉर्स पावर प्रति माह देना होगा और पांच एचपी से ज्यादा के लिए तीसरे और चौथे या अन्य पंप पर तीन सौ रुपए प्रति हॉर्स पावर प्रति माह देना पड़ेगा। अगर एकदम सीधे शब्दों में अगर हम बात करें तो देखिए क्या होता है कि अगर किसान मान लीजिए अगर 600 यूनिट वो बिजली का यूज करता है, सॉरी 6000 यूनिट का यूज करता है, लेकिन उसको, उसको पता है कि उसकी खपत जो है वो लगभग 16,000 के आसपास है, 16,000 17,000 के आसपास उसकी खपत है, तो वो इसको पड़ेगा महंगा। तो इसमें लाया गया टैरिफ रेट के हिसाब पर फ्लैट रेट, यानी कि लगभग समझ लो वो साल भरे में उसे 10,000 यूनिट का पैसा उसे देना पड़ेगा, ठीक। तो 10,000 वो क्या कहलाता है टैरिफ रेट, यानी कि क्या होता है लगभग जो है आपका साढ़े चार रुपए, पांच रुपए, साढ़े पांच रुपए ये जो है प्रति यूनिट लगता है हमारे छत्तीसगढ़ में, ठीक है, पर यूनिट का कॉस्ट है हमारे छत्तीसगढ़ में। तो उसमें क्या किया गया, टैरिफ रेट के स्थान पर फ्लैट रेट। आप ऐसे करो, आप हम, आप हमें पर यूनिट जो है बिजली बिल ना दे करके आप हमें एक मुफ्त दे दो, एक फ्लैट रेट दे दो। पांच हॉर्स पावर या उससे कम के पंप है तो दो सौ रुपए दे दो हमको प्रति माह, ठीक है। पांच हॉर्स पावर तक या उससे कम, तीसरा चौथा या पांचवा, यानी कि तीसरा चौथा और पांच, किसान जो है केवल एक पंप यूज नहीं करते, दो तीन चार पांच पंप यूज करते हैं, तो उसमें जो है तीन सौ रुपए प्रति हॉर्स पावर प्रति माह दे दीजिए। तो ऐसे जो है आपके टैरिफ रेट के स्थान पर फ्लैट रेट का सुविधा लाया गया है हमारे छत्तीसगढ़ में, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका सौर सुजला योजना। सौर सुजला योजना जिसकी शुरुआत हुई थी आपके वर्ष 2016 को। इसका उद्देश्य क्या था? विद्युत विहीन खेतों में सौर सिंचाई पंपों को अंशदान पर स्थापित करना, प्राथमिकता प्रदान करना। देखिए क्या होता है कि खेत जो है ये काफी दूर दूर आपके ग्रामीण क्षेत्रों में रहते हैं। अभी तो आप बड़े मुश्किल से हमारे छत्तीसगढ़ में ग्रामीण क्षेत्रों में इलेक्ट्रिसिटी पहुंच पाया है।
ये बात हो रही है आपके खेतों की, खेत तक जो है आपके प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटी के पोल वहां तक नहीं पहुंच पाते। इसीलिए क्या हो रहा है कि जो आपके खेत विद्युत विहीन है वहां पर सौर सिंचाई पंपों को अंशदान पर वहां पे सौर सिंचाई पंप स्थापित किए जाएंगे। देखिए सिंचाई पंप, इस योजना के अंतर्गत प्रदेश में अब तक कुल एक लाख से अधिक सिंचाई पंपों की स्थापना की जा चुकी है। विगत तीन वर्षों में अब तक अंठावन हजार से अधिक सोलर पंपों की स्थापना की गई। देखिए ये बात हो रही है आपके वर्ष दो हज़ार सोलह की। वर्ष दो हज़ार सोलह से लेकर अब तक एक लाख से अधिक जो है आपके सिंचाई पंपों की, कौन से सोलर सिंचाई पंपों की स्थापना की जा चुकी है। लेकिन पिछले तीन वर्षों में यानी कि दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार उन्नीस, पिछले तीन वर्षों में अंठावन हजार से अधिक सोलर पंप स्थापित किए गए हैं। देखिए इसमें जो है आपके जो सोलर, देखिए जो सौर ऊर्जा चलने वाला जो सोलर पंप है, दो एचपी, तीन एचपी, पांच एचपी, तीन आपके पावर के यहां पे पंप जो है अंशदान पर उपलब्ध है। यह आपका S T S C category यानी कि अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग, यह है अन्य पिछड़ा वर्ग और यह है सामान्य वर्ग। अब उन्हें कितने कितने आपके राशि पे ये पंप उन्हें मिलेगा, कितने कितने अंशदान दिए जाएंगे एक आपके पंप खरीदने के लिए, ठीक। तो इसे नोट कर लीजिएगा, बताने से कोई उतना मतलब नहीं है। बाकी हाँ, ये जो है इस राशि को थोड़ा सा अपने में टेबल बना करके उतार सकते हैं तो बहुत बढ़िया है। बाकी आर्थिक सर्वेक्षण के बुक में दिया गया है, जैसे कि दो हॉर्स पावर का जो है आपके एसटी वर्ग को पांच हजार रुपए का अनुदान, ओबीसी वर्ग को नौ हजार रुपए का अनुदान और आपके सामान्य वर्ग को सोलह हजार रुपए का अनुदान दिया जाएगा। वैसे ही सभी कैटेगरी को याद रख लीजिएगा, ठीक है। बस इसमें याद रखना है कि पिछले तीन वर्षों में अंठावन हजार से अधिक सोलर पंप स्थापित किए गए, ठीक। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, इसकी शुरुआत हुई थी आपके वर्ष दो हज़ार पंद्रह सोलह में। किसी भी योजना के शुरुआत वर्ष को थोड़ा सा याद रखिएगा, इससे प्रश्न पूछे जाते हैं। वर्षा जल संग्रहण, संचयन, सिंचाई स्रोतों का विकास, भू जलवर्धन तथा उपलब्ध जल का दक्षता पूर्व दक्षता पूर्ण उपयोग करना इस प्रधानमंत्री सिंचाई योजना का मुख्य उद्देश्य है। ध्यान दीजिएगा, इसके अंतर्गत आपके पांच वर्षों के लिए चौवन हजार नौ सौ इकतीस करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत की गई है, जबकि पच्चीस लाख चौरानवे हजार दो सौ चौरासी हेक्टेयर अतिरिक्त रकबा सिंचित किया जाना प्रस्तावित है इस प्रधानमंत्री सिंचाई योजना के अंतर्गत। आप ध्यान देंगे, इसी प्रधानमंत्री सिंचाई योजना के अंतर्गत हमारे प्रदेश की तीन परियोजनाएं शामिल है। प्रधानमंत्री सॉइल हेल्थ कार्ड वितरण योजना। प्रधानमंत्री सॉइल हेल्थ कार्ड वितरण योजना का मतलब कोई आपके किसान का जो खेत है, उसकी जो कृषि भूमि है, उसकी कृषि भूमि में जो उसकी मिट्टी है वो उपजाऊ है या नहीं है, उसका हेल्थ कार्ड बना करके देना, यह है आपको प्रधानमंत्री सॉइल हेल्थ कार्ड वितरण योजना। इसकी शुरुआत हुई थी उन्नीस फरवरी दो हज़ार पंद्रह को। ध्यान दीजिएगा, वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में भारत सरकार के द्वारा इस प्रधानमंत्री सॉइल हेल्थ कार्ड योजना का नाम परिवर्तित करके रख दिया गया है आपका भूमि पोषण अभियान। ठीक है, ध्यान दीजिए, प्रश्न पूछा जाएगा कि प्रधानमंत्री सॉइल हेल्थ कार्ड वितरण योजना का नया नाम क्या है, तो वो है भूमि पोषण अभियान बीपीए। ठीक, उद्देश्य देखिए, उद्देश्य क्या है, इस योजना के माध्यम से मिट्टी की गुणवत्ता का अध्ययन करके किसानों को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से प्रत्येक दो वर्ष में, ध्यान दीजिए, प्रत्येक दो वर्ष में एक बार सॉइल हेल्थ कार्ड उपलब्ध कराया जाता है। इसके जो इसका अगर क्रियान्वयन की बात करें तो हमारे राज्य में 3104 ग्रामों का चयन कर योजनाओं का क्रियान्वयन किया जा रहा है। यानी कि मिट्टी का परीक्षण कर मिट्टी की उपजाऊ, मिट्टी की उर्वरता को बताया जाता है। और अगर मान लीजिए किसी मिट्टी में जो है उसकी उपजाऊ और उसकी उर्वरता कम है तो उसमें क्या अतिरिक्त उर्वरक डाले यह भी बताया जाता है आपके किसानों को। ठीक, नेक्स्ट देखिए, कृषि यांत्रिकरण। कृषि यांत्रिकरण देखिए, ये सारे के सारे जो योजना है ना, ये सारे के सारे योजना इसके वर्ष से प्रश्न आते हैं, इसके क्रियान्वयन, इसके लाभार्थी से प्रश्न आते हैं, और मेन ये आपका काम आता है मेन सेंसर राइटिंग में। ठीक, देखिए कृषि यांत्रिकरण योजना प्रदेश के लघु सीमांत कृषकों को किराए पर, ध्यान दीजिएगा, किराए पर उन्नत कृषि यंत्र उपलब्ध कराने के साथ ग्रामीण क्षेत्रों के युवाओं को स्वरोजगार उपलब्ध कराना। जनरली क्या होता है, जो आपके लघु सीमांत कृषक होते हैं उनके वो जो है परंपरागत पद्धति से कृषि कार्य करते हैं, यानी कि जानवरों और हल चला करके ये जो है कृषि कार्य करते हैं। तो उनको क्या है, किराए पर उन्नत कृषि यंत्र उन्हें उपलब्ध कराया जाएगा, जैसे कि ट्रैक्टर दिया जाएगा, ठीक है, जो जमीन जोतने के जो मशीन है वो दिए जाएंगे, तो ये किराए पर दिया जाएगा। इस योजना, देखिए योजना में जो है विभिन्न कृषि कार्यों को सुगमतापूर्वक एवं उचित समय में पूर्ण करने, पूर्ण कर उत्पादन में वृद्धि करना इस कृषि यंत्रीकरण का मुख्य उद्देश्य है। देखिए कृषि यंत्र सेवा केंद्र एवं फर्म मशीनरी बैंक की स्थापना की गई है इस कृषि यंत्रीकरण के अंतर्गत। वित्तीय सहायता की अगर हम बात करें तो कृषि वित्तीय कृषि यंत्र सेवा केंद्र की स्थापना हेतु 10 लाख रुपए की वित्तीय सहायता दी जाती है। हमारे प्रदेश में, राज्य में अब तक 2805 कृषि सेवा केंद्र स्थापित किए जा चुके हैं। गोधन न्याय योजना, ये तो काफी हाईलाइटेड है, हमेशा इससे प्रश्न आएगा ही। गोधन न्याय योजना जिसकी शुरुआत की गई आपके 20 जुलाई वित्तीय वर्ष 2020-21 में हरेली त्योहार के दिन, ठीक है, हरेली त्योहार के दिन इस योजना की शुरुआत की गई। इंपॉर्टेंट है ये, हरेली त्योहार को भी याद रखिएगा। क्या है, किसानों से गोबर खरीद, किसानों से गोबर खरीदी जो है ये राज्य सरकार के द्वारा की जाती है। विशेष गोबर की खरीदी करने वाला देश का पहला राज्य है हमारा छत्तीसगढ़। योजना राजीव गांधी किसान न्याय योजना के अंतर्गत ही है आपका गोधन न्याय योजना। इसमें गोठान समिति दो रुपए प्रति किलो की दर से गोबर की खरीदी करती है। ध्यान दीजिएगा, अब तक टोटल 28.52 लाख क्विंटल गोबर की खरीदी किया गया है और एक दशमलव तीन पांच ये जो है सॉरी अट्ठाईस दशमलव पांच दो लाख क्विंटल गोबर की खरीदी एक दशमलव तीन पांच लाख पशुपालकों से किया गया है। ठीक है, यानी कि इतने पशुपालकों से आपका 28.52 लाख कुंटल गोबर की खरीदी की गई है अब तक। नेक्स्ट अगर इसमें देखेंगे, अब सरकार जो है गोबर की खरीदी करे क्या करती है, इससे बनाती है कंपोस्ट खाद। देखिए वर्मी कंपोस्ट, सुपर कंपोस्ट और सुपर कंपोस्ट प्लस, तीन कैटेगरी के खाद बनाए जाते हैं। अब इसका उत्पादन कितना है ये आप देख सकते हैं, विक्रय कितना है ये देख सकते हैं, लेकिन इसमें इनका जो विक्रय मूल्य है, जो बेचने का जो रेट है, ये इंपॉर्टेंट है। वर्मी कंपोस्ट दस रुपए प्रति किलो की दर से सरकार बेचती है, सुपर कंपोस्ट छह रुपए प्रति किलो की दर से और सुपर कंपोस्ट प्लस साढ़े छह रुपए प्रति क्विंटल की दर से सरकार बेचती है। ठीक, नेक्स्ट देखिए एक मार्ग नेट पोर्टल। ये जो एक मार्ग नेट पोर्टल है ये आपके marketing research and in information network Bharat सरकार के द्वारा जो है आपके एक मार्ग नेट पोर्टल विकसित किया गया है। इसका क्रियान्वयन ध्यान दीजिएगा, कंप्यूटर के माध्यम से मंडी में दैनिक आव दैनिक आवक एवं भाव की जानकारी पोर्टल पर नियमित रूप से प्रेषित किए जाते हैं। जैसे कि आप रेलवे स्टेशन में जाते हैं, वहां पर ट्रेन के आवागमन का एक होर्डिंग लगा रहता है जहां पर निरंतर बताया जाता है कि कितने ट्रेन आ कितने ट्रेन कितने बजे आने वाली है और कौन सी ट्रेन किस दिशा की ओर जाने वाली है। तो वैसे ही यहां पर क्या होता है, जो आपकी कृषि उपज मंडी है वहां पर बड़े बड़े होर्डिंग लगा दिए जाते हैं, वहां पर बताया जाता है कि आज के दिन यहां पर कौन सा कृषि उपज कितनी मात्रा में आया है और उसका उसका मूल्य कितना है। तो यह है आपका एक मार्ग नेट पोर्टल। ध्यान दीजिएगा, छत्तीसगढ़ में अगस्त 2006 से छत्तीसगढ़ प्रदेश में 69 कृषि उपज मंडी और 118 मंडियों में जो है जानकारी पोर्टल पर नियमित रूप से प्रेषित की जा रही है। यानी कि 2006 से हमारे छत्तीसगढ़ सरकार ऐसे पोर्टल का यूज कर रहा है। नेक्स्ट देखिएगा, कुछ आपके कृषि अधोसंरचना विकास, जैसे कि एग्रो मार्क और सी मार्ट। हमारे छत्तीसगढ़ में जो है आपका एग्रो मार्केट या सी मार्ट, सी मार्ट का कॉन्सेप्ट भी पिछले साल के बजट में आया था, ये धमतरी में आपका प्रारंभ किया गया, अनुबंधित है आपका, दे, दे, इसको पढ़ लीजिएगा, री रिसर्जेंट इंडिया लिमिटेड गुड़गांव हरियाणा के द्वारा जो है आपका धमतरी में एग्रोमार्ट या सीमार्ट स्थापित किया गया है। नेक्स्ट है आपका उर्वरक गुण उर्वरक गुण नियंत्रण प्रयोगशाला, ये हमारे प्रदेश में आपका रायगढ़ एवं राजनांदगांव में हो सकता है प्रश्न बने, लेकिन आज तक ऐसे प्रश्न देखने के लिए नहीं मिले, लेकिन हाँ आर्थिक सर्वेक्षण में दिया गया है तो इसको थोड़ा सा पढ़ लेना। कृषि यंत्र प्रशिक्षण प्रयोगशाला मौजूद है रायपुर में, बीज गुण नियंत्रण प्रयोगशाला मौजूद है रायपुर में, बीज प्रशिक्षण प्रयोगशाला मौजूद है बिलासपुर, जगदलपुर और अंबिकापुर में। पौधा संरक्षण औषधि एवं गुण नियंत्रण प्रयोगशाला ये मौजूद है राजनांदगांव एवं रायपुर में। उद्यानिकी रोपनी एवं सब्जी बीज प्रगुण क्षेत्र ये मौजूद है बाना रायपुर, राजपुर दुर्ग में। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। कृषि उपज मंडी एवं उपमंडी, हमारे प्रदेश में टोटल 69 मंडियां और 118 उपमंडियां मौजूद है। इससे प्रश्न आए हुए हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। ये लागू किया गया वित्तीय वर्ष 2020-21 से। क्या है? मत्स्य क्षेत्र पर केंद्रित एक सतत विकास योजना है, यानी कि मछली पालन के। वित्तीय वर्ष 2020-21 से वित्तीय वर्ष 2024-25 यानी कि पांच सालों की अवधि के लिए सभी संघ रा, राज्य एवं संघ शासित प्रदेशों में जो है ये क्रियान्वित किया जाएगा। उद्देश्य क्या है? अंतर्देशीय मत्स्य पालन एवं मत्स्य पालन पोस्ट हार्वेस्ट प्रबंध व्यापक क्षेत्र के किसानों की आय दुगनी करना, यानी कि मछली पालन के क्षेत्र में लगे हुए जो किसान हैं उनकी आय दुगनी करना। इसमें जो लागत वहन है वो है आपका सिक्सटी रेशियो फोर, ठीक, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये याद रख लेना आपका प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा जो योजना है ये आपके वर्ष 2020-21 से लागू किया गया। बाकी इससे जुड़ी हुई विशेष बातों को थोड़ा सा देख लीजिएगा। देखिए नेक्स्ट है आपका सिंचाई परियोजना। कुछ सिंचाई परियोजना जो है इस पर इसको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। एक है आपका अरपा भैंसाझर परियोजना, अरपा नदी पर बिलासपुर में निर्मित है आपका भैंसाझर ग्राम में भैंसा अरपा भैंसाझर परियोजना। इससे कोटा, बिल्हा और तखतपुर बिलासपुर जिले के ये आपके जगह लाभान्वित होंगे। इसकी जो सिंचाई क्षमता है वो है आपके पच्चीस हजार हेक्टेयर। ध्यान देने वाली बात यह है कि अरपा भैंसाझर परियोजना निर्माणाधीन है। नेक्स्ट है मिनी माता हसदेव बांगो परियोजना, ये बांगो ग्राम कोरबा में मौजूद है। इससे कोरबा, जांजगीर चांपा और रायगढ़, अब जांजगीर चांपा से पृथक होकर के शक्ति ही बन रहा है तो शक्ति ये जो आपके जिले है इससे लाभान्वित होंगे। इसकी सिंचाई क्षमता है 4.20 लाख हेक्टेयर। एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। हसदेव बांगो परियोजना से जो है इसकी सिंचाई क्षमता कितनी है? 4.20 लाख हेक्टेयर। नेक्स्ट है केलो परियोजना जो कि दनौट ग्राम रायगढ़ में मौजूद है। इससे रायगढ़, खरसिया और सरिया रायगढ़ जिले के आपका जांजगीर चांपा का चंद्रपुर इससे लाभान्वित होगा। इसकी सिंचाई क्षमता है आपका बाईस हजार आठ सौ दस हेक्टेयर, ठीक है, इसको याद रखना, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली इसको थोड़ा सा याद रखिएगा कि हसदेव बांगो परियोजना की सिंचाई क्षमता कितनी है, 4.20 लाख हेक्टेयर, ठीक। नेक्स्ट देखिए ग्रामोत्थान योजना। ग्रामोत्थान योजना जिसकी शुरुआत हुई वर्ष दो हजार वर्ष दो हजार छह सात से राज्य शासन द्वारा जो है ये योजना चलाई जा रही है। उद्देश्य क्या है? राज्य में पशुओं के नस्ल में सुधार सुधार द्वारा कृषकों के आमदनी को दुगनी करना। योजना उन्नत नस्ल के सक्षम एवं ताकतवर पशुओं के विकास करने हेतु चारावाहों के माध्यम से उनका कृत्रिम गर्भाधान करना, यानी कि जो है आपकी फसलों की नस्ल में सुधार करने के लिए आर्टिफिशियल तरीके से जो है उनका गर्भाधान किया जाता है। प्रारंभ से लेकर अंत अब तक, यानी कि 2006-7 से लेकर के अब तक इसमें 15,709 चरवाहे पंजीकृत किए जा चुके हैं, ठीक है। चरवाहे यानी कि जो गांव से गांव में जो आपके किसान हैं उन सभी के मवेशियों को एकत्र करके उन्हें चराने के लिए निकलते हैं, उन्हें कहा जाता है चरवाहा। तो उन चरवाहों का पंजीकृत किया, पंजी, उनका जो है आपका पंजीयन किया जाता है और उनके द्वारा जो है आपके सक्षम एकंत एवं ताकतवर पशुओं के विकास करने के लिए पशुओं का कृत्रिम गर्भाधान किया जाता है। तो यह है आपका ग्रामोत्थान योजना।
देखिए देखिए वीडियो थोड़ा सा लंबा बना है लेकिन इंपॉर्टेंट है। क्या है कि आज के डेट में पीएससी हो या व्यापम, कहाँ से क्वेश्चन पूछ रहा है, किस प्रकार से क्वेश्चन पूछ रहा है, इसका कोई अनुमान नहीं लगा सकता। इसलिए कोई भी टॉपिक छोड़ना पॉसिबल नहीं है। इसलिए काफ़ी डिटेल में जाकर के आपको ये वीडियो कवर कराया गया है। वीडियो भी काफ़ी लंबा बन चुका है, लेकिन हाँ, ये सारी चीज़ें जितने भी आपके इकोनॉमिक सर्वे में जो भी चीज़ें हम बुक में मेंशन किए हैं वो सारे चीज़ों को हमने यहाँ पर कवर कराया है। ठीक, तो थोड़ा सा अच्छे से पढ़िएगा। मेंस आंसर राइटिंग में भी काम आता है। जहां पे जिन चीज़ों को ज़्यादा हाईलाइट करके बोला गया कि इन चीज़ों को विशेष रूप से पढ़ना है, उसे विशेष रूप से ही पढ़िएगा। योजनाओं को थोड़ा सा ध्यान देते हुए पढ़िएगा। योजनाएं कब प्रारंभ हुई, किस वर्ष प्रारंभ हुई, उसके अंतर्गत कितने लाभान्वित है, वो सारे चीज़ों को थोड़ा सा कवर करते हुए चलिए। प्री में तो देखिए, प्री में काम आए या ना आए, मेंस में जरूर काम आएंगे। प्री में थोड़े से डाटा वाले क्वेश्चन काम आते हैं। जीएसडीपी में योगदान कितना रहा, ठीक है, ऐसे टाइप के डाटा काम आते हैं। शुद्ध बोया गया क्षेत्र, कुल बोया गया क्षेत्र कितना रहा, ऐसे टाइप के थोड़े से काम आते हैं। ठीक है, तो थोड़ा सा अच्छे से कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।